प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube चैनल Rojgar with Pramod में। मेरे दोस्तों, आज हम आयु संबंधित प्रश्न जो प्रैक्टिस कर रहे थे उसी को आगे बढ़ाते हैं और आज हमारा प्रैक्टिस सेशन तीन है, यानी तीसरा प्रैक्टिस करने जा रहे हैं हम लोग। अगर जो लोग पहला दूसरा वीडियो कॉन्सेप्ट वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग पहले पहला और दूसरा वीडियो ज़रूर देखना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग पहले सवाल के साथ। तो पहला सवाल आपके सामने ये रहा। चलिए इस सवाल का आंसर करने का प्रयास कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आप इसका आंसर कितना बता रहे हैं, कितना ला रहे हैं, ठीक है। चलिए आंसर बताइए क्या हो रहा है, ठीक। हाँ, तो एक चीज़ बताइए मेरे प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन को पढ़ते हैं पहले एक बार। क्वेश्चन को पढ़ेंगे। क्वेश्चन में बोला गया दस वर्ष पूर्व सौरभ की उम्र, दस वर्ष पूर्व सौरभ की उम्र गौरव की उम्र की दोगुनी थी, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। दस वर्ष पूर्व सौरभ की उम्र गौरव की उम्र की दोगुनी थी। ये दस वर्ष बाद गौरव की उम्र तीस वर्ष होगा तो सौरभ की वर्तमान उम्र क्या है, ये हमसे पूछा है। सौरभ की वर्तमान उम्र पूछा है हमसे। चलिए देखिए इसको सॉल्व कैसे करना है। एक चीज़ आप लोग समझ लीजिए, पहले हमें दिया है दस वर्ष पहले, पूर्व माने होता पहले, दस वर्ष पहले यानी सौरभ की उम्र और गौरव की उम्र का अनुपात, सौरभ और गौरव, ठीक। सौरभ की उम्र गौरव की उम्र का दस दो गुना था। सौरभ की उम्र गौरव की उम्र का दो गुना, यानी गौरव का उम्र का दो गुना, यानी गौरव अगर एक था तब यह सौरभ कितना होगा, दो, ठीक। ये कब का है, यह अनुपात, ये जो अनुपात दिया है यह दिया है दस वर्ष पूर्व, ये कब का है, दस वर्ष पूर्व, ये अनुपात दस वर्ष पूर्व दिया है, ठीक। दस वर्ष बाद गौरव की उम्र तीस वर्ष का होगा। देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ अनुपात दिया है दस वर्ष पहले का और गौरव की उम्र का उम्र दिया है दस वर्ष बाद का, तो हमें गौरव का उम्र दस वर्ष पहले का निकालना होगा। हमें गौरव का उम्र दस वर्ष पहले निकालना होगा, ठीक है। चलिए एक चीज़ बताइए, इसको आप लोग एक बार ध्यान से समझिएगा, इसको एक बार आप लोग ध्यान से समझिए। देखिए ये यह वर्तमान है, मतलब यह क्या है, आज है, आज यह है आज। और इधर जब चलेंगे हम तो यह उम्र आएगा बाद का होगा, पश्चात या बाद। और जब हम इधर चलते हैं तो ये पूर्व का उम्र निकलता है, पूर्व का, पूर्व मतलब पहले का, ठीक है। तो जो रेशियो हमें यह दिया है, जो यह रेशियो हमें पता है, यह कब का है, पूर्व का, पूर्व का पता है, ठीक है। लेकिन जो उम्र दिया है यह तीस वर्ष, यह बाद का दिया है। तो अगर बाद का उम्र मतलब यहाँ पर तीस वर्ष उम्र दिया है, ठीक, तो हमें यह उम्र लेकर जाना पड़ेगा पूर्व में, क्योंकि हमें इसका अनुपात पूर्व का पता है। हमें अनुपात किसका पता है, पूर्व का पता है। तो हम यहाँ से सबसे पहले दस साल, दस साल बाद दिया है, यह है दस वर्ष बाद का उम्र कितना है, तीस है। तो दस साल बाद उम्र इसका तीस होगा, तो दस साल पहले होगा तो मतलब वर्तमान में होगा। दस साल पहले जाएंगे तो कहाँ जाएंगे हम, वर्तमान में पहुँचेंगे, यानी दस साल घटाएंगे यहाँ से, तो कितना हो जाएगा, तीस में से दस घटाएंगे तो बीस होगा। ठीक मेरे प्यारे दोस्तों, अभी हमें पूर्व में जाना है, यानी आज से, यानी वर्तमान से पूर्व में जाना है, तो फिर पूर्व में जाएंगे तो दस साल फिर घ-, फिर यहाँ से घट-, घटाएंगे हम, ठीक, दस साल फिर घटाएंगे, यानी इस बार बीस में से दस घटेगा तो कितना हो जाएगा, बीस में से दस घटेगा तो हो जाएगा दस। बताइए इतना लाइन आपको समझ में आया कि नहीं आया? एक बार आप लोग कमेंट करके बता दीजिए यह लाइन आपको समझ में आया कि नहीं आया। एक बार फिर समझाते हैं। देखिए हमें जो ये बीच वाला जो है यह वर्तमान का उम्र है, जब इधर चलेंगे हम तो यह पूर्व होगा, इधर चलेंगे तो बाद का आएगा। ठीक, जो अनुपात दिया है, जो यह अनुपात दिया है वह पूर्व का दिया है, ठीक, यानी यहाँ का अनुपात दिया है, इस जगह का, यानी पूर्व का यहाँ अनुपात दिया है, ठीक। लेकिन जो इसका गौरव का उम्र दिया तीस वर्ष, वह दस साल बाद का दिया है, ठीक। दस साल बाद का मतलब यहाँ से आज से दस साल बाद, यानी यहाँ का, यहाँ का दस साल बाद, मतलब यहाँ उम्र इसका दिया है कितना, तीस साल, ठीक, तीस साल दिया है। हमें जो अनु जिस जहाँ का रेशियो पता होगा, मतलब अगर हमें पूर्व का रेशियो पता है तो हमें उम्र भी पूर्व का पता होना चाहिए, ठीक। लेकिन हमें तो बाद का उम्र पता है, तो हम बाद से दस साल पहले चलेंगे तो हम पहुंचेंगे वर्तमान में। इन दस साल पहले वर्तमान में उसका उम्र कितना रहा होगा, बीस साल। अगर दस साल बाद उसका उम्र तीस है तो दस साल पहले उसका उम्र रहा होगा बीस साल, यानी दस साल घटाएंगे तो हम पहुँच गए कहाँ पर, वर्तमान में।
ठीक, लेकिन हमें अनुपात दिया है पूर्व का, यानी आज वर्तमान से भी पूर्व का दिया है, तो दस साल और पूर्व जाएंगे, दस साल और पीछे चलेंगे तो आ जाएगा बीस में से दस घटा देंगे तो बचेगा कितना, दस साल। यानी पहले अनुपात कितना निकल गया हमें, दस साल। ठीक है, पहले अनुपात यानी दस वर्ष पूर्व का जो अनुपात पता निकला, पता चला हमें, वह निकला दस। ये किसका निकला, दस। किसका निकाले हम, गौरव का दिया था, तो यह गौरव का उम्र निकल गया। ठीक है, गौरव का उम्र दिया था, हम जो काम यहाँ पर किए हैं यहाँ से यहाँ तक, ये हम गौरव की उम्र पर ही काम किए हैं, तो यह गौरव का उम्र निकल गया कितना, दस साल। गौरव का उम्र कितना निकला, दस साल। और गौरव का जो रेशियो दिया है मेरे प्यारे दोस्तों, जो गौरव का रेशियो दिया है, अनुपात दिया है, वह दिया है एक, यानी हम यह कह सकते हैं कि एक का मान कितना है, दस साल। एक का मान कितना दिया है, दस। एक का मान दस दिया है, एक का मान कितना दिया है, दस दिया है। तो हमसे क्या पूछा है, सौरभ की वर्तमान उम्र बताइए। सौरभ का दस साल पहले का रेशियो क्या था, दो। एक का मान दो है तो दो का, एक का मान दस है तो दो का मान कितना हो जाएगा, बीस। बोलिए होगा कि नहीं होगा। एक अनुपात का मान दस है तो दो अनुपात का मान दो से गुणा कर देंगे हो जाएगा बीस। यानी सौरभ का उम्र दस साल पहले कितना निकल गया, बीस साल। सौरभ का उम्र दस साल पहले कितना निकला, बीस साल। लेकिन हमसे पूछा है सौरभ की उम्र वर्तमान का, तो वर्तमान में जाने के लिए यानी यहाँ पूर्व का सौरभ का उम्र निकला, वर्तमान में जाने के लिए हम दस साल इसमें जोड़ देंगे। ये दस साल पहले का उम्र है, दस साल सौरभ का उम्र जो निकला है यह दस साल पहले का निकला है, दस साल पहले का निकला है। हम इसमें दस और ऐड कर देंगे तो हम पहुंच जाएंगे कहाँ पर, वर्तमान निकल जाएंगे। ठीक, यानी वर्तमान में सौरभ का उम्र कितना हो जाएगा, तीस वर्ष। चलिए बताइए ये चीज़ आपको समझ में आया कि नहीं आया। एक बार आप लोग कमेंट करके बता दीजिए कि यह लाइन आपको समझ में आ गया। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, चलिए चलते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आपके सामने ये रहा। चलिए इसका आप लोग आंसर बताइए कितना आने आ रहा है। ठीक, चलिए बताइए जल्दी जल्दी कितना आंसर आ रहा है। देखिए क्वेश्चन को आराम से पढ़ेंगे, बहुत ही आराम से क्वेश्चन को पढ़ेंगे, समझेंगे क्वेश्चन क्या कह रहा है। ठीक, इसके बाद हम आंसर निकालने का प्रयास करेंगे। चलिए कह रहा है कि एक व्यक्ति एक वर्ष पूर्व, एक वर्ष, एक वर्ष पहले, पूर्व मतलब पहले, तरुण और अरुण, तरुण और अरुण का जो रेशियो है, अनुपात है, वह कितना है, चार और पाँच का अनुपात था। ठीक, एक वर्ष पहले चार और पाँच का अनुपात था। एक वर्ष बाद उनका आयु पाँच छः का अनुपात हो जाएगा, उनकी आयु में पाँच छः का अनुपात हो जाएगा। अरुण की वर्तमान उम्र कितना होगा, अरुण की वर्तमान उम्र कितना होगा। चलिए बताइए इसका आंसर क्या आ रहा है। ऐसा क्वेश्चन आपको पहले बता दिया गया है। ठीक, चलिए आंसर करिए बताइए।
मेरे प्यारे दोस्तों, तरुण और कौन है? वरुण। दो लोग हैं, तरुण और वरुण। एक वर्ष पहले जो उनका अनुपात था, एक वर्ष पहले का अनुपात कितना था? चार और पाँच का। एक वर्ष पहले चार और पाँच का रेशियो था, ठीक, एक वर्ष पहले। और एक वर्ष बाद उनका अनुपात कितना हो जा रहा है? पाँच और छः का, पाँच और छः का। एक वर्ष पहले का अनुपात यह चार और चार रेशियो पाँच था, एक वर्ष बाद पाँच रेशियो छः हो जा रहा है। तो एक वर्ष पहले, यह पहले है, यह आज है, यह बाद है। तो पहले उसका एक वर्ष, यानी एक वर्ष पहले, पहले से हम चलेंगे, जब वर्तमान में आएंगे तो एक साल ऐड करेंगे, यानी एक साल जोड़ेंगे। अब वर्तमान में, वर्तमान से फिर बाद में जाएंगे तो फिर एक साल जोड़ेंगे, ठीक है। तो एक साल और एक साल मिलकर कितना हो जा रहा है? दो साल। यानी यहाँ पर हम इसको जोड़ देंगे, एक एक दो हो जाएगा, ठीक, एक एक दो हो जाएगा, ठीक। एक साल पहले एक साल बाद, यानी एक और एक मिलके कितना हो गया? दो हो गया। एक और एक मिलके कितना हो गया? दो हो गया। आगे क्या करना है आपको पता है। आगे क्या करते हैं, आगे हम क्या करते हैं, देखिए क्रॉस, यानी हम कैंची गुणा करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई, इसका चार का छः में और पाँच का पाँच में। तो छः चौक चौबीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, छः चौक चौबीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, चौबीस और पच्चीस का अंतर कितना लेते हैं? चौबीस और पच्चीस का अंतर लेते हैं, चौबीस और पच्चीस का अंतर आएगा एक, चौबीस और पच्चीस का अंतर कितना आएगा? एक, एक अनुपात बराबर। फिर क्या करते हैं, इन दोनों का अंतर निकाल लेते हैं, कितना आ रहा है, इन दोनों का अंतर आ रहा है एक, इन दोनों का अंतर आ रहा है एक, और एक का गुना कर देंगे दो में, एक का गुना कर देंगे दो में, तो एक का दो में गुना होगा तो दो हो जाएगा, यानी एक अनुपात का मान निकल गया दो, एक अनुपात का मान निकल गया दो। हमसे पूछा है अरुण की वर्त, अरुण की वर्तमान आयु, तरुण वरुण अरुण, यहाँ पर अरुण है, यह यह ए है, अरुण है, ठीक। अरुण की वर्तमान आयु, एक अनुपात का हमेशा बताएं हम ऊपर वाले ही में ही रखेंगे, ऊपर वाले में ही मान रखेंगे। एक अनुपात का मान दो निकल गया तो पाँच अनुपात का मान दो में पाँच से गुणा कर देंगे कितना हो जाएगा? दस, कितना हो जाएगा? दस। लेकिन यह एक वर्ष पहले का है, जो ऊपर वाला आयु हम लिखे हैं चार और पाँच का अनुपात, यह कब का है? एक वर्ष पहले का है, यानी एक वर्ष पहले उसका अनुपात कितना था? दस साल, तो आज कितना हो जाएगा? ग्यारह साल। आज कितना हो जाएगा? ग्यारह साल। बताइए ये चीज़ आपको समझ में आ गया, ठीक। चलते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल, अगला सवाल आपके सामने ये है, ये सवाल आप सॉल्व कर लेंगे, सेम उसी प्रकार से लगाना है। चलिए आगे चलते हैं अगले सवाल पर। चलिए इस सवाल का आंसर बताइए कितना आ रहा है। चौबीस नंबर सवाल, सवाल नंबर ट्वेंटी फोर, सवाल नंबर ट्वेंटी फोर, चौबीस नंबर सवाल का आंसर आप लोग बताइए कितना आ रहा है। <clears throat> देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन में बोला है कि रविकेश की वर्तमान आयु से, रविकेश की वर्तमान आयु में से यदि छः वर्ष घटाकर अट्ठाईस से भाग दिया जाए तो चंद्र प्रकाश की आयु प्राप्त होती है। यदि चंद्र प्रकाश उमेश से चार वर्ष छोटा है तो उमेश की वर्तमान आयु सॉरी उमेश की आयु दो वर्ष बाद आठ वर्ष की होगी तो रविकेश की वर्तमान उम्र कितना होगा। चलिए देखिए क्या कह रहा है, हमें रवि रविकेश की वर्तमान आयु नहीं पता है तो हम यह मान लेते हैं कि रविकेश की जो वर्तमान आयु है वह कितना है, यक्स है। ये किसका मान लिए हम, रविकेश। आर का मतलब हो गया रविकेश। हमने रविकेश की वर्तमान आयु कितना मान लिया मेरे प्यारे दोस्तों, यक्स मान लिया। हमने रविकेश की वर्तमान आयु कितना मान ली, यक्स मान लिया। अच्छा, क्वेश्चन के बाद छोटा कर देते हैं। चलिए क्वेश्चन को छोटा कर देते हैं, हाँ समझने का प्रयास कर लिया आप लोग। रविकेश की जो वर्तमान आयु हमने माना वह कितना मान लिया, यक्स मान लिया। रविकेश की जब वर्तमान आयु हमने यक्स मान लिया तो क्वेश्चन में सीधे सीधे बोला है कि रविकेश के वर्तमान आयु में से आयु में से यदि छः घटाकर, यानी यक्स में से हम यदि छः घटाते हैं और अट्ठारह से भाग दिया जाए, यानी फिर अट्ठारह से भाग दे रहे हैं तो यह चंद्र प्रकाश की उम्र प्राप्त होती है। यानी चंद्र प्रकाश का उम्र प्राप्त होता है सी, सी से चंद्र प्रकाश समझिए आप, सी मतलब चंद्र प्रकाश, चंद्र प्रकाश की उम्र प्राप्त हो जाती है। ठीक, यानी यह है मेरे प्यारे दोस्तों चंद्र प्रकाश की आयु। किसका है, चंद्र प्रकाश की आयु। यदि चंद्र प्रकाश उमेश से चार वर्ष छोटा है, यदि चंद्र प्रकाश उमेश से चार वर्ष छोटा है, यानी यू का मतलब उमेश यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं यू का मतलब उमेश, उमेश चंद्र प्रकाश से चार वर्ष छोटा है, तो चंद्र प्रकाश का उम्र यह है, चंद्र प्रकाश का उम्र, चंद्र प्रकाश का उम्र यह है और उमेश चार साल छोटा तो चार साल घटा देंगे, तो यह आ गया हमारा उमेश का उम्र। बताइए ये चीज़ आपको समझ में आया नहीं आया? उमेश की आयु का है चंद्र प्रकाश से चार साल छोटा है। अगर हम मान लेते हैं कि उमेश का आयु अगर बीस साल होगा, सॉरी चंद्र प्रकाश का उम्र बीस साल होगा तो उमेश का आयु चार साल छोटा है तो उमेश का आयु कितना होगा, सोलह साल होगा। यानी हम चंद्र प्रकाश की उम्र में से चंद्र प्रकाश की उम्र में से चार साल घटाएंगे तो किसका उम्र निकलेगा, उमेश का उम्र निकल जाएगा। ठीक, अब आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है कि तथा उमेश की आयु दो वर्ष, उमेश की आयु दो, उमेश की आयु दो साल बाद आठ वर्ष की होगी। थोड़ा यहाँ पर मिस्टेक लग रहा है हमें। उमेश की आयु दो वर्ष बाद कितना का हो जाएगा, आठ वर्ष होगी। एक बार देखिए यहाँ पर लग रहा है मिस्टेक है कुछ। तो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर है तथा उमेश की आयु दो साल बाद, यहाँ पर बाद है दो वर्ष बाद होगा, होगा तो दो वर्ष बाद उनका जो आयु है दो वर्ष, उमेश की आयु दो वर्ष बाद कितना हो जाएगा, आठ वर्ष का हो जाएगा। ये दो साल बाद कितना हो जा रहा है, आठ वर्ष का हो जा रहा है। ठीक है, यह किसके बराबर हो गया, यह आठ वर्ष की बराबर हो गया। चलिए यहाँ से यह समीकरण बताइए आपको समझ में आया कि नहीं आया। एक बार फिर से समझिए, हमने रवि, रविकेश की उम्र कितना मान लिया, यक्स मान लिया। ठीक, फिर कहा है कि यदि रविकेश की उम्र से छः साल घटाते हैं तो छः साल, रविकेश का उम्र यक्स है, यक्स में से छः साल घटाएंगे और अट्ठारह से भाग दिया जाता है तो चंद्र प्रकाश का उम्र निकलता है। यानी जब हम इसमें अट्ठारह से भाग दे दिए तो यह किसका उम्र निकल गया, चंद्र प्रकाश का उम्र निकल गया। ठीक, चंद्र प्रकाश का उम्र निकल गया, यह चंद्र प्रकाश का उम्र यहाँ से आ गया है।
ठीक, अब आगे लाइन में बोला है यदि चंद्रप्रकाश उमेश से चार साल छोटा है, चंद्रप्रकाश उमेश से चार साल छोटा है, तो यह है उमेश, उमेश यू का मतलब उमेश, यू का मतलब उमेश, यह चंद्रप्रकाश का आयु निकला है। अब चार साल घटाए हैं, चार साल छोटा है क्योंकि उमेश चार साल छोटा है तो चार साल इसमें से घटा दिए। तथा फिर कहा है कि दो वर्ष बाद इनका आयु आठ वर्ष का हो जाता है। चार साल घटाने के बाद चार साल छोटा है और दो साल बाद यानी दो साल इसमें जब जुटेगा तो इसका आयु कितना हो जा रहा है, आठ वर्ष हो जा रहा है। उमेश की आयु कितना हो जा रहा है, आठ वर्ष हो जा रहा है। ठीक, अब देखिए यहाँ से हम समीकरण को कैसे हल करना है। यहाँ से हम इसको घटा देंगे, चार में से दो गया तो बचेगा दो, यानी यक्स माइनस का छः बटे में अट्ठारह, यक्स का यक्स माइनस छः बटे में अट्ठारह, यहाँ चार में से दो गया तो माइनस का दो बचेगा, इधर जाएगा तो प्लस का दो यानी दस हो जाएगा, यह यह हो जाएगा दस। लगता है मेरे प्यारे दोस्त इसमें कुछ गलतियां हैं, एक बार फिर से सवाल पढ़ लेते हैं। कह रहा है कि जब केस की वर्तमान आयु में से यदि छः वर्ष घटाकर अट्ठारह से भाग दिया जाए तो चंद्र प्रकाश की आयु प्राप्त होती है। ठीक, यहाँ तक तो सही है। फिर कहा यदि चंद्र प्रकाश उमेश से चार साल छोटा है, चार साल छोटा है, चंद्र प्रकाश छोटा है उमेश से, तो यहाँ पर प्लस करेंगे, यहाँ पर क्या करेंगे हम, प्लस करेंगे, क्योंकि चंद्र प्रकाश छोटा है तो यानी उमेश तो इससे ज़्यादा होगा चार साल, तो उमेश का आयु इसमें चार साल जोड़ेंगे यानी चार जुटेगा तभी यह क्या हो जाएगा, <clears throat> यह हो जाएगा छः और इधर छः हो जाएगा, छः हो जाएगा यहाँ पर। चार दो छः यानी आठ में से छः गया तो कितना बचेगा, दो बचेगा। आठ में से छः गया तो क्या बचेगा, दो बचेगा। ठीक, यानी अट्ठारह दूना यहाँ पर बटे करके तिर्यक गुणा कर देंगे, इसका इधर करेंगे, इसका इधर करेंगे, तो यक्स का एक का गुणा यक्स माइनस छः में होगा तो यक्स माइनस छः ही होगा, यक्स माइनस छः बराबर अट्ठारह का गुणा दो में होगा तो अट्ठारह गुना छत्तीस, अट्ठारह गुना छत्तीस, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, छः इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, यानी छत्तीस और छः बयालीस, यक्स का मान कितना आ जाएगा बयालीस, यक्स का मान हो जाएगा बयालीस। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हो जाएगा एक, ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि रविकेश का उम्र पूछा है, रविकेश का उम्र कितना है, हमने यक्स माना है, यक्स का मान निकल गया वर्तमान आयु बयालीस साल। ठीक, आशा करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, इसमें देखिए क्या कह रहा है, चार वर्ष पूर्व मनीषा और माधुरी की उम्र का उम्र में चार और पाँच का अनुपात है। चार वर्ष पूर्व मनीषा और मनीषा और माधुरी, मनीषा और एमडी मतलब माधुरी लिख रहे हैं, एमडी का मतलब समझिए माधुरी है, ठीक है। मनीषा और माधुरी का अनुपात कितना दिया है, चार और पाँच का रेशियो दिया है, ठीक। यह कब का उम्र पता है, चार वर्ष पूर्व, चार वर्ष पूर्व मनीषा और माधुरी का अनुपात चार और पाँच का रेशियो है। वर्तमान में उनके अनुपात में क्या अनु, वर्तमान में वर्तमान में उनके उम्रों का अनुपात क्या होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों एक चीज़ बताइए, यहाँ पर हमें रेशियो दिया है, क्या हमें किसी का डाटा फिक्स दिया है कितना है, यानी किसी भी व्यक्ति का या तो मनीषा या तो माधुरी का अगर उम्र दिया होता तो हम यहाँ से निकाल सकते थे, लेकिन यहाँ कुछ नहीं दिया है तो इससे हम इन लोगों का उम्र का अनुपात नहीं तय कर सकते हैं, तो इसलिए ऑप्शन हो जाएगा इसका चार, तय नहीं कर सकते हैं। ठीक, अगर मान लीजिए हमें मनीषा का उम्र पता होता चार साल पहले, चार साल पहले मनीषा का उम्र अगर पता होता सोलह साल है, तो हम कहते चार का उम्र, चार अनुपात का मान दिया है सोलह साल, चार अनुपात का मान सोलह साल दिया है, तो यहाँ से हम एक अनुपात का मान निकाल लेते। और जिसका पूछता, अगर माधुरी का पूछता तो एक का मान चार आता, चार का गुणा कर देते पाँच में निकल जाता, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं दिया है, केवल अनुपात भर दिया है, तो हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते, हम तय नहीं कर सकते इनका अनुपात कितना होगा। ठीक, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, तय नहीं कर सकते। बताइए, आगे चलते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आपके सामने ये रहा, कह रहा है सत्यम और शिवम की वर्तमान आयु में तीन दो का अनुपात है। चार वर्ष पूर्व सत्यम और शिवम छः वर्ष अधिक थी। आ, हाँ, चार वर्ष पूर्व सत्यम की आयु शिवम से छः वर्ष अधिक थी, तो शिवम की, शिवम का उम्र दो वर्ष बाद कितना होगा? शिवम का उम्र दो वर्ष बाद कितना होगा?
चलिए इसका आप लोग आंसर करने का प्रयास करिए, बताइए कितना आंसर आ रहा है। देखिए सत्यम और शिवम, सत्यम और शिवम की वर्तमान आयु में अनुपात कितना दिया है, दो तीन और दो का अनुपात है। चार वर्ष पूर्व सत्यम की आयु शिवम की आयु से कितना, छः वर्ष अधिक था, छः वर्ष अधिक था। तो शिवम की, शिवम का उम्र दो वर्षों बाद कितने वर्ष का होगा? चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक चीज़ आप लोग समझिए, अनुपात में अनुपात इन दोनों का दिया है, दोनों व्यक्तियों का अनुपात दिया है तीन और दो, ठीक। लेकिन सत्यम की आयु शिवम से कितना वर्ष अधिक था, छः वर्ष। तो तीन और दो का, तीन और दो, तीन और दो का अनुपात अंतर कितना आ रहा है, एक। एक का मान कितना दिया है, छः। एक का मान कितना आ गया, छः। एक का मान दिया है छः वर्ष, एक का मान यहाँ से निकल जाएगा, मतलब जो छः वर्ष दिया है वह इनका अंतर ही दिया है, तो एक का मान कितना हो जाएगा, छः। आगे सत्य शिवम की उम्र दो वर्ष बाद कितने वर्ष का होगा, ठीक, ठीक है ना। यह है सत्यम, <clears throat> यह है सत्यम और यह है शिवम, ठीक। तो शिवम का पूछा है, एक अनुपात का मान छः है, एक अनुपात का मान छः है, तो दो अनुपात का मान कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। और यह कब का, ये जो रेशियो दिया है यह है दिया है वर्तमान का, ये रेशियो दिया है वर्तमान का, तो दो साल बाद यानी वर्तमान में इनका आयु कितना हो गया, बारह साल, दो साल बाद कितना हो जाएगा, बारह दो चौदह साल, यानी ऑप्शन नंबर दो, ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा आंसर इसका, ठीक। आगे चलते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आपके सामने यह है, एक वर्ष पहले अभिषेक तथा जूही की उम्र में अनुपात तीन और चार का अनुपात था, पाँच वर्ष बाद उनकी आयु में अनुपात पाँच और छः अनुपात हो जाएगा, तो अभिषेक की वर्तमान आयु बताइए। चलिए ध्यान से समझिए इसको।
देखिए कह रहा है कि एक वर्ष पहले अभिषेक तथा जूही की उम्रों में अनुपात कितना था, तीन और चार। पाँच वर्ष बाद उनका अनुपात कितना हो जा रहा है, पाँच और छः। तो अनुपात, हाँ, अनु, तो अभिषेक की अनुपात बता देना, अभिषेक की आयु बताना है, वर्तमान आयु कितना होगा। देखिए यहाँ पर अभिषेक हो गया और जूही हो गया, ठीक, अभिषेक और जूही, अभिषेक और जूही। एक वर्ष पहले का अनुपात है तीन चार रेशियो, ठीक, पाँच वर्ष बाद अनुपात है पाँच और छः, यानी एक वर्ष पहले पाँच वर्ष बाद, एक और पाँच जुटेगा तो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक, छः हो जाएगा। तो इसका जो अनुपात दिया है पाँच और छः दिया है, ठीक है। अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे वही जो पहले से करते आ रहे हैं, तीन का गुना छः में करेंगे, छः त्रिक अट्ठारह हो जाएगा, छः त्रिक अट्ठारह, पाँच का गुणा चार में पाँच चौको बीस, यानी अट्ठारह और बीस का अंतर कितना हो जाएगा, दो, दो अनुपात बराबर। फिर क्या करेंगे, इन दोनों का अंतर देखेंगे कितना हो रहा है, इन दोनों का अंतर निकाल लेंगे तो पाँच और एक छः का अंतर एक, एक का गुना छः में करेंगे तो छः, यानी एक अनुपात का मान कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। एक अनुपात का मान कितना आ जाएगा, तीन, एक अनुपात का मान तीन आ जाएगा। तो हमसे पूछा है अभिषेक की वर्तमान आयु, अभिषेक की आयु हमने क्या माना है, हमने अभिषेक को ये माना है, यानी एक, एक वर्ष पहले, एक वर्ष पहले ऊपर वाले हमेशा मान रखते हैं, तो एक का मान तीन है तो तीन अनुपात का मान निकालेंगे तो तीन का मान कितना हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ, तीन अनुपात का मान निकालेंगे तो तीन अनुपात का मान निकालेंगे तो तीन गुना तीन कर देंगे, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा। यानी यह अभिषेक का एक वर्ष पहले का उम्र निकला, लेकिन हमसे पूछा है वर्तमान, तो पहले से वर्तमान, पहले से वर्तमान माने के लिए यह पहले का उम्र नौ है तो एक साल पहले उम्र अगर नौ है तो आज कितना हो जाएगा, दस साल, आज कितना हो जाएगा, दस साल। ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। ठीक, आगे चलते हैं अगला सवाल। देखिए अगले सवाल पर इसको सॉल्व करिए, बताइए क्या आंसर आ रहा है।
शंकर और महेश की आयु में अनुपात दो तीन का है, इन तीन वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात कितना हो जाता है? शंकर और महेश, ठीक, दो और तीन अनुपात है, यह कब का है? वर्तमान का अनुपात है। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, जो अनुपात पहले लिखे हैं दो और तीन, यह किसका कब का अनुपात है? वर्तमान का। तीन वर्ष बाद इनका अनुपात कितना जाता है? तीन और चार, यानी तीन साल बाद, तीन साल बाद अनुपात कितना हो जा रहा है? तीन और चार। ठीक, तीन साल बाद तीन और चार अनुपात हो जा रहा है। तब क्या पूछा, महेश की वर्तमान आयु कितनी होगी? ठीक, देखिए चार का दो में गुना करेंगे तो चार गुना आठ, तीन का तीन में करेंगे तो नौ, यानी आठ में से नौ घटाएंगे, मतलब छोटे में से हमेशा बड़े में से छोटा घटाएंगे, इन दोनों का अंतर लेना है। तो आठ और नौ का अंतर कितना हो जाएगा? एक, यानी एक अनुपात बराबर, फिर इन दोनों का अंतर एक, तो एक का गुना तीन में कर देंगे इसमें, तो एक का गुना तीन में होगा तो तीन, यानी एक अनुपात का मान तीन निकल गया। तो तीन अनुपात का मान निकाल, हमें महेश का आयु निकालना है तो महेश का अनुपात है तीन, तो एक अनुपात का मान तीन है तो तीन अनुपात का मान कितना हो जाएगा? तीन गुना तीन बराबर नौ, यानी महेश की वर्तमान आयु कितना हो गया? नौ। अब महेश की वर्तमान आयु पूछा है तो इसलिए ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा। ठीक, चलिए आगे चलते हैं अगले सवाल पर। और जितने भी मेरे प्यारे दोस्त वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ आप अगर आपको समझ में आ रहा है तो लाइक ज़रूर करिए और अधिक से अधिक इसको शेयर करिए। जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप हैं सभी में इसको शेयर करिए, जिससे कि लोग हमारे साथ जुड़ सकें। देखिए इस सवाल में क्या कहा है कि चार वर्ष पहले एक माँ की आयु अपने बेटे की आयु से साढ़े साढ़े छः गुनी थी। ठीक, तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद माँ की आयु बेटे की आयु की कितनी गुनी होगी? ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, तीन वर्ष बाद पूछा है माँ की बेटे, तीन वर्ष बाद बेटे की आयु तीन गुनी होगी तो बेटे की वर्तमान आयु पूछा है कितना होगा, बेटे की वर्तमान आयु निकालना है कितना होगा। तो आशा करता हूँ यह सवाल आप लगा लेंगे, यह सवाल आप लगा लेंगे। तो अगर आपको समझ में आया है सारा चीज़ तो इसको, इस सवाल को आप लोग लगाकर कमेंट बॉक्स में इसका ज़रूर आंसर बताएंगे कितना आ रहा है। ठीक, चलिए आगे चलते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आपके सामने यह है, देवनारायण तथा सुचेता की वर्तमान आयु में, सुचेता की वर्तमान आयु में सात और आठ का अनुपात है, सात और आठ का अनुपात है। पाँच वर्ष बाद उनकी आयु में क्या अनुपात होगा? पाँच वर्ष बाद उनकी आयु में क्या अनुपात होगा, यह बताना है। देखिए सुचेता और देवनारायण और सुचेता, देवनारायण और देवनारायण और सुचेता का जो रेशियो दिया है अनुपात सात और आठ का दिया है, ठीक है। पाँच वर्ष बाद उनकी आयु में अनुपात क्या होगा, लेकिन हमें यह सुचेता या देवनारायण का किसी का आयु नहीं दिया है, किसी का आयु नहीं दिया है, तो हम यह तय ही नहीं कर सकते हैं कि उनका पाँच साल बाद अनुपात कितना होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा, ठीक। इन दोनों में से किसी का यदि उम्र दिया होता तो हम यहाँ से निकाल सकते थे, लेकिन किसी का उम्र नहीं दिया है, इसलिए हम उसको तय नहीं कर सकते हैं कि इनका पाँच साल बाद उन उम्र का अनुपात कितना होगा। ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। इस सवाल का आंसर बताइए आप लोग कितना आ रहा है। दो वर्ष पहले, पूर्व मतलब पहले, रोशन की आयु अनमोल की आयु की आधी थी, ठीक। यदि उसकी वर्तमान आयु में अनुपात तीन पाँच है, वर्तमान आयु का अनुपात कितना है तीन और पाँच, तो सत्रह वर्ष बाद उनकी आयु में कितना वर्ष का अंतर होगा। चलिए देखिए समझिए, दो वर्ष पूर्व, दो वर्ष पूर्व रोशन, देखिए यहाँ पर रोशन है और कौन है, अनमोल है, रोशन और अनमोल। दो वर्ष पूर्व रोशन की आयु अनमोल की आयु की आधी थी, अनमोल के आयु की आधी थी रोशन, यानी अनमोल अगर दो रहा होगा तो रोशन कितना रहा होगा, एक रहा होगा, क्योंकि आधा था अनमोल, अनमोल का आधा रोशन था, तो अनमोल का आयु अगर दो अनुपात था तो रोशन का अनुपात कितना हो जाएगा, एक अनुपात हो जाएगा। बोलिए यहाँ तक आपको कोई दिक्कत? यह दो वर्ष पूर्व का है, यह अनुपात जो दिया है यह कब का है, दो वर्ष पूर्व का दिया है, ठीक। चलिए यहाँ पर हम इसको थोड़ा इधर लिख लेते हैं, इधर लिख लेते हैं। देखिए ये दो वर्ष पूर्व, दो वर्ष पूर्व का जो रेशियो दिया है रोशन और अनमोल का, वह एक और दो दिया है, ठीक। क्योंकि अनमोल का आधा है रोशन, तो अनमोल का उम्र यदि दो वर्ष है, मान लेते हैं दो अनुपात है, तो रोशन का अनुपात एक होगा, क्योंकि आधा है रोशन अनमोल से। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत? आगे देखिए, यदि उनकी अनुपात, यदि उनकी वर्तमान आयु में अनुपात तीन पाँच का है, यानी जो वर्तमान है, वर्तमान में क्या अनुपात है, तीन और पाँच। ठीक, तो कह रहा है कि सत्रह वर्ष बाद उनकी आयु में कितना वर्ष का अंतर होगा, सत्रह वर्ष बाद। यहाँ पर एक लाइन बोला है, ये दो वर्ष पहले है तो दो साल यहाँ पर हम ऐड करेंगे, दो साल इसमें हम जोड़ेंगे, दो साल यहाँ होगी, दो साल यहाँ और दो साल यहाँ। ठीक, चलिए इसको बड़े में लिख देते हैं। चलिए दो साल दो साल, यह दो साल पहले का है तो वर्तमान में आने के लिए दो साल जोड़ेंगे, दो साल इसमें, दो साल इसमें जोड़ेंगे, तब अनुपात कितना हो जा रहा है इसका, तीन और पाँच अनुपात हो जा रहा है। ठीक, तीन और पाँच अनुपात हो जा रहा है। फिर वही काम करेंगे, तिर्यक गुणा करेंगे हम, एक का करेंगे हम पाँच में और तीन का दो में, तो पाँच, पाँच का गुना एक में तो पाँच, तीन का गुना दो में तो छः, यानी छः और पाँच का अंतर कितना हो जाएगा एक, एक अनुपात बराबर। फिर इन दोनों का अंतर निकालेंगे, तीन और पाँच का तो दो, और दो का गुना करेंगे चार, दो में तो हो जाएगा चार, दो का गुना करेंगे दो में तो हो जाएगा चार, यानी एक अनुपात का मान कितना आ गया चार, एक अनुपात का मान चार आ गया। तो हमें किसका पूछा है, तो हमें पूछा है कि सत्रह वर्ष बाद इन दोनों की आयु में कितने वर्ष का अंतर होगा, सत्रह वर्ष बाद इन दोनों की आयु में कितने वर्ष का अंतर होगा। अच्छा, हर साल अंतर तो समान ही रहता है, आप लोग जानते हैं, हर साल अंतर तो समान ही रहता है। यानी आज कोई व्यक्ति दस साल का है और एक एक व्यक्ति ए मान लेते हैं अगर दस साल का है और बी, बी पाँच साल का है, तो इनका अंतर कितना हो जाएगा पाँच। फिर दस साल बाद भी अंतर इनका पाँच ही होगा, बीस साल बाद भी इनका अंतर पाँच ही होगा। ठीक, अंतर हर साल समान ही होता है, अंतर हर साल समान होता है। तो यहाँ नीचे वाला जो आयु दिया, यह जो है तीन और पाँच का अनुपात, यह वर्तमान का है, इन दोनों का अंतर कितना हो जा रहा है एक, सॉरी ये इन दोनों का अंतर हो जा रहा है दो, तो एक अनुपात का मान चार है, दो अनुपात का मान निकालने के लिए दो का गुना कर देंगे चार में, तो चार गुना आठ। अंतर हमेशा समान ही आएगा मेरे प्यारे दोस्तों, सत्रह साल बाद हो चाहे पचास साल बाद हो, अंतर हमेशा समान ही आएगा। तो इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा आठ साल। बताइए यह लाइन आपको समझ में आया कि नहीं आया? आया? एक बार आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको जो मैं बता रहा हूँ वह आपको सौ परसेंट समझ में आ रहा है। ठीक, चलते हैं आगे अगले सवाल पर। और अगला सवाल आपके सामने यह है, विनय की वर्तमान आयु Pramod की वर्तमान आयु की एक चौथाई है। चार वर्ष बाद उनकी आयु का योग अड़सठ वर्ष होगा, तो विनय की वर्तमान आयु कितने वर्ष है? तो इसको देखिए कैसे हल करना है। विनय की जो वर्तमान आयु दी, विनय की वर्तमान आयु Pramod की वर्तमान आयु की एक चौथाई, यानी विनय और Pramod, विनय और Pramod, विनय की वर्तमान आयु Pramod की वर्तमान आयु की एक चौथाई है, Pramod की एक चौथाई है, यानी Pramod चार है तो विनय कितना है, एक होगा। Pramod चार होगा तो विनय कितना, देखिए विनय की आयु जो है Pramod का कितना है, एक चौथाई है, एक चौथाई है, ठीक। यानी हम Pramod को इसके नीचे लाएंगे यहाँ पर, तो यह हो जाएगा बी बटे पी बराबर एक बटे चार, यानी वन, विनय का एक अनुपात होगा तो Pramod का कितना चार, वही चीज़ लिखिए, विनय का एक अनुपात Pramod का चार अनुपात। बताइए यहाँ तक आपको दिक्कत। चलिए आगे देखें, आगे समझिए आगे क्या कहा है। देखिए यहाँ पर फिर आगे कहा है कि चार वर्ष बाद आयु में उन चार वर्ष बाद उनकी आयु का योग दिया है अड़सठ होगा। चार वर्ष बाद कितना हो जाएगा, अड़सठ साल हो जाएगा, सॉरी चार साल बाद उनका आयु का योग, दोनों की आयु का योग कितना हो जाएगा, अड़सठ, ठीक। तो विनय की वर्तमान आयु बताइए, हमें अनुपात पता है वर्तमान का, योग दिया है चार साल बाद का, तो हम उनका चार साल, चार साल बाद का योग दिया है, अब अनुपात चार, अनुपात पता है वर्तमान का, तो हम योग ही वर्तमान का ये निकाल लेते हैं, यानी वर्तमान का योग कितना हो जाएगा, वर्तमान का योग निकालेंगे, यानी अड़सठ तो था ही चार साल बाद होगा, लेकिन हमें वर्तमान का निकालना है तो चार साल विनय की आयु कम हो गई, चार साल Pramod की, यानी चार चार आठ कम हो जाएगा। आठ कम होने का मतलब हो जाएगा इनका साठ साल, यानी वर्तमान में इनकी आयु का योग कितना है मेरे प्यारे दोस्तों, साठ साल। साठ साल योग ही है, योग दिया है, और इनका अनुपात का योग कितना हो जाएगा पाँच, तो पाँच का मतलब कितना साठ, पाँच का अनुपात कितना दिया, पाँच अनुपात का मान दिया साठ, एक अनुपात का मान कितना हो जाएगा बारह, एक अनुपात का मान कितना हो जाएगा बारह, एक अनुपात का बारह हो जाएगा मान। तो विनय की वर्तमान आयु पूछा है तो विनय का वर्तमान आयु का अनुपात कितना एक, एक अनुपात का मान कितना निकला है बारह, तो ऑप्शन नंबर इसका तीन सही हो जाएगा। हमें एक अनुपात का मान निकालना था और एक अनुपात का मान कितना निकल गया है बारह, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका बारह वर्ष सही आंसर हो जाएगा। ठीक, आगे चलते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आपके सामने यह है, हाँ इसको बताइए कितना आंसर आएगा। सेम उसी पैटर्न का सवाल है और आशा करता हूँ आप इसको लगा लेंगे। हम चलते हैं अगले सवाल पर, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल आपके सामने यह है, देखिए सुमन, मुन्नी तथा पिंकू की वर्तमान आयु का कुल योग तिरानवे वर्ष है। दस वर्ष पहले उनका आयु का अनुपात कितना है मेरे प्यारे दोस्त? तीन दो तीन चार का अनुपात है। तो मुन्नी का वर्तमान बताइए। सुमन है, मन्नू है और पिंकू है, तीन व्यक्ति हैं, तीनों का जो अनुपात दिया है कितना? दो तीन चार, दो तीन चार। यह कब का है? यह दस वर्ष पहले का है। ये जो अनुपात दिया है दस वर्ष पहले का है। हमें योग कब का पता है? हमें योग पता है वर्तमान का। हमें योग कब का पता है? वर्तमान का। यानी जो वर्तमान का योग दिया है वह कितना दिया है? तिरानवे। वर्तमान का योग कितना पता है? तिरानवे। ठीक। और यह अनुपात कब का पता है? अनुपात पता है दस वर्ष पहले का। तो हम दस वर्ष पहले का ही इन तीनों का योग निकाल लेते हैं। दस वर्ष पहले का इन तीनों का योग निकालेंगे। दस वर्ष पहले का योग जब निकालेंगे तो तिरानवे में से देखिए दस वर्ष पहले जब जाएंगे हम तो दस साल, दस दस साल तीनों लोग कम हो जाएंगे, यानी तीस साल कम हो जाएंगे। तीस साल कम होने का मतलब हो जाएगा तिरसठ, यानी दस साल पहले उनका आयु का अनुपात कितना, आयु, आयु का योग कितना हो जाए रहा होगा? तिरसठ। यानी चार तीन सात दो नौ, नौ का मान, नौ का मान यहाँ से निकल गया। इन अनुपात का योग कितना हो जाएगा? नौ, और योग कितना है? तिरसठ, यानी नौ का मान कितना है? तिरसठ। एक अनुपात का मान नौ सात तिरसठ, एक अनुपात का मान कितना? सात। क्या पूछा है? मन्नू की वर्तमान आयु बताइए। तो मन्नू की वर्तमान आयु कितना है? मन्नू की वर्तमान आयु का जो अनुपात है वह तीन है, तो एक अनुपात का मान सात है, तो तीन अनुपात का मान कितना हो जाएगा? इक्कीस। ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। ठीक मेरे प्यारे दोस्त, एक बार देख, देख लीजिए कहीं मिस्टेक तो नहीं है कहीं।
एक मिनट मेरे प्यारे दोस्त, गलती हो गया यहाँ पर, यहाँ समझिएगा। एक अनुपात का मान कितना आया है, एक अनुपात का मान आया है सात, एक अनुपात का मान सात आया है, एक अनुपात का मान सात आया है तो सात त्रिक कितना हो जाएगा इक्कीस, सात त्रिक इक्कीस। लेकिन यह जो अनुपात दिया था दस साल पहले का दिया था, दस साल पहले का दिया था, इन दस साल पहले मन्नू की जो आयु है इक्कीस साल है, तो आज कितना हो जाएगा, दस साल जुटेगा तो कितना हो जाएगा इकतीस हो जाएगा। ये गलती हो रहा था, ठीक, क्योंकि हमसे पूछा है वर्तमान का आयु, वर्तमान का आयु निकालने के लिए दस साल इसमें ऐड करेंगे, यानी दस साल जोड़ेंगे तो इकतीस हो जाएगा, ठीक। अब आशा करता हूँ यह चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं अगले सवाल पर, और अगला सवाल आपके सामने यह है, इसको बनाने का प्रयास कीजिए, बताइए कितना आंसर आ रहा है। अनिल तथा दीपक की आयु में तीन चार का तीन पाँच अनुपात है, यदि चार वर्ष पहले दीपक अनिल बारह वर्ष बड़ा था तो अनिल की वर्तमान आयु बताइए। देखिए जो अन, अनिल है और दीपक दो व्यक्ति हैं, तीन और पाँच का इनका आयु में अनुपात है। चार वर्ष बा चार वर्ष पहले दीपक अनिल से बारह वर्ष बड़ा था, तो कितना बड़ा था दीपक अनिल से कितना बड़ा था? देखिए हर साल आयु में अंतर समान होता है। दीपक कितना साल बड़ा था? दो साल। दीपक कितना बड़ा, अनुपात में कितना बड़ा होगा? दो। दो का मान कितना दिया है? बारह। दो का मान कितना दिया? बारह। एक अनुपात का मान कितना जाएगा? छः। एक अनुपात का मान कितना गया? छः। एक अनुपात का मान यदि छः आ गया तो अनिल की वर्तमान आयु क्या है? अनिल की वर्तमान आयु निकालना है, यानी अनिल यदि एक अनुपात का मान छः है तो तीन, तीन अनुपात का मान कितना जाएगा? छः त्रिक अट्ठारह, छः त्रिक अट्ठारह, छः त्रिक अट्ठारह, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं अगले सवाल पर। हो गया बस मेरे प्यारे दोस्तों, इतना सवाल था जो कि आपको करा दिया गया है। अब आशा करता हूँ ये एज का जो क्वेश्चन बनते हैं आप इसको आसानी से कर लेंगे, ठीक। और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को साथ शेयर करिए, ठीक। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।